Hi everyone, welcome to my world of flowers 763। कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब ठीक ही होंगे गाइस। तो आज की हमारी नई pick a card और रिक्वेस्टेड रीडिंग है, आपके आसपास के कितने लोग आपको पसंद करते हैं, कितने लोग जो है वो रियली में आपको पसंद करते हैं, वही सब कुछ हम रीडिंग के थ्रू देखेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर दो पाइल बनाई है, जिसमें फर्स्ट पाइल हमारी रहेगी red stone and second pile है वाइट क्रिस्टल स्टोन। दोनों पाइल के ऊपर आपको मेडिटेट करते हुए अपनी एक पाइल चूज़ करनी है। ये एक जनरल रीडिंग है, सभी बातें सभी के साथ Rasonate नहीं करेगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टाइम स्टेप दे रही हूँ, वहाँ जाकर आप अपनी पाइल देख सकते हो। आप मुझसे पर्सनल रीडिंग बहुत आसानी से ले सकते हो। इसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंस्टाग्राम, फेसबुक, ईमेल आईडी तीनों की लिंक दी गई है। तीनों लिंकों में से किसी एक लिंक के ज़रिए आपको सिर्फ मुझे मैसेज करना है और मेरा व्हाट्सअप नंबर तुरंत ही आपको मिल जाएगा। बहुत सारे लोग मुझसे पर्सनल रीडिंग ले रहे हैं, आप भी आसानी से जुड़ सकते हो। पचास रुपये से फिफ्टीन रुपीज़ से स्टार्ट होती है, इस वजह से बहुत सारे लोग आसानी से पर्सनल रीडिंग ले सकते हैं। मैंने जानबूझकर पचास रुपये से रीडिंग, पर्सनल रीडिंग स्टार्ट की है, जिससे बहुत सारे लोग अपनी पर्सनल रीडिंग आसानी से ले सके। तो आप भी आसानी से जुड़िए, आसानी से मुझसे बातचीत कर सकते हो, आसानी से जुड़ सकते हो, अपनी बातें रख सकते हो और आपको आपके क्वेश्चन का बहुत ही अच्छे तरीके से आंसर मिलेगा। लाइव सेशन बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार तीनों दिनों में से किसी एक दिन होता है, शाम सात बजे से ग्यारह बजे के बीच में होता है। और ये जो लाइव सेशन है वो मेरी second channel Fortune N Divine के ऊपर ही होता है, तो उसमें भी आप ज्वाइंट हो सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं गाइस। हाय एवरीवन, अब जिस किसी ने पाइल वन चूज़ की है रेड स्टोन, तो चलिए देख लेते हैं कि आपके आसपास के कितने लोग आपको पसंद करते हैं। Universe divine pile one, personal reading fifteen rupees, पचास रुपये से स्टार्ट होती है। इसके सारी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और स्टार्टिंग में मैंने बहुत सारी डिटेल्स दी है पर्सनल रीडिंग को लेकर, वो जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं और लाइव सेशन को लेकर भी। चलिए देखते हैं पाइल वन, ये सब कप की एनर्जी पॉपअप हुई है। आपके आसपास के कितने लोग आपको पसंद करते हैं। King of cup, very nice energy, good. Nine of pentacles, okay. Eight of wands, six of cup and king of wands. तो यहाँ डबल किंग की एनर्जी आ गई है, किंग ऑफ कप है, किंग ऑफ वैंड्स है, इसका मतलब ये होता है नाइट ऑफ कप, ओके। और देखते हैं क्या है।
The Temperance, okay, Two of Swords, Two of Wands, good, Eight of Pentacles, oh my God, बहुत बढ़िया, फाइव ऑफ कप, हम्म, ओके, चलिए देखते हैं और क्या है। Seven of wand, very nice energy. Bottom of the deck हमारे पास है फोर ऑफ सॉर्ड्स, ओके, तो ओके, अब यहाँ जो साइन आए है वो है कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो, जो एनर्जी पूरी तरीके से परमानेंट ही आई है। हम्म, ओके, एरिस, लियो, सेजिटेरियस की एनर्जी भी यहाँ परमानेंट है। अब ध्यान से देखो तो एक बात, eight of wand and two of wand, इसका मतलब होता है टेन ऑफ वैंड। तो यस, ये जो एनर्जी है वो कहीं हद तक बहुत सारी चीज़ों को ऑब्जर्व कर रही हूँ। अब कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो जो मैंने कहा है परमानेंट एनर्जी है। जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस की एनर्जी यहाँ फिफ्टी परसेंट ही आई है। और यहाँ जो एक साइन बाकी रहता है वो है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न। इसके एनर्जी जो यहाँ आई है वो है, हम्म, एटी परसेंट। ओके, अब आपके आसपास के ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो आपको कहीं हद तक मानते हैं कि आपके अंदर कुछ बात है, आपके अंदर बहुत सारी ऐसी क्वालिटी है जो लोगों को पसंद आ रही है, वो वाकई में यहाँ नज़र आता है। आप बहुत ही सेंसिटिव और इमोशनल इंसान हो, लेकिन अपने इमोशंस को अच्छी तरीके से परखते हो, जानते हो, पहचानते हो। इस वजह से अपने इमोशंस को छुपाना, उसको स्ट्रॉन्ग तरीके से अपने व्यक्तित्व में लाना, वो भी आपको आता है, वो यहाँ नज़र आता है। अब यहाँ आप अपने आप में एक इमोशंस के साथ अपने प्रैक्टिकल चीज़ों को भी बहुत ही संजीदा तरीके से, एक व्यवस्थित तरीके से रखना जानते हो। इस वजह से प्रैक्टिकल चीज़ों में भी बहुत ज़्यादा माहिर इंसान हो। आपकी एक बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो बहुत सारे लोग जानना चाहते हैं। वैसे तो आपके कई सारे क्वालिटी है, गुण हैं जो लोग जानते हैं, जैसे कि आपकी कम्युनिकेशन स्किल बहुत बढ़िया है, आपका लोगों के साथ बात करने का जो तरीका है वो भी वाकई में बहुत अच्छा है, आपका बिहेवियर, आपका बोलना चलना, उठना बैठना, एक वर्तणूक आपकी वाकई में बहुत अच्छी है। लेकिन एक जो एक स्ट्रिक्टनेस आपके अंदर नज़र आती है, इस वजह से कई सारे लोग आपसे डरते भी हैं जो यहाँ नज़र आते हैं।
यहाँ आप अपने चीज़ों को लेकर काफ़ी ज़्यादा कॉन्शियस हो या फिर मैं कहूँ कि थोड़े पॉजिटिव हो, जिसकी वजह से आप अपनी चीज़ों को लेकर बहुत ही इमोशनल होने की वजह से बहुत सारे लोगों के साथ जुड़ना या उनको देना या किसी भी तरह शेयर करना, ये आपके अंदर जो क्वालिटी है वो बहुत ही कम है। इस वजह से आप बहुत सारे लोगों के साथ जुड़ नहीं पाते हो। वाकई में आप जिनके साथ भी मिलते हो उनके साथ बहुत ही बढ़िया बर्ताव ज़रूर करते हो, लेकिन वो भी एक आपके मनपसंद लोगों के साथ, एक बहुत ही पॉजिटिव लोगों के साथ जिनके साथ आप जुड़ते हो, वो सामने वाला पर्सन वाकई में एक टैलेंटेड हो, नॉलेजेबल हो, उनकी समझ शक्ति अच्छी हो, ये सब कुछ देखते हुए भी आप उनके साथ जुड़ते हो। वो तो यहाँ डबल किंग की एनर्जी ही दर्शाती है कि ये डबल किंग की एनर्जी आपके अंदर वाकई में है, लेकिन आप ज़्यादातर लोगों के ऊपर जल्दी भरोसा नहीं कर पाते हो और आप बहुत सारे यहाँ डबल टू की एनर्जी है, आप ध्यान से देखो तो, जिसके चलते कई सारी चीज़ें आपने अपने जीवन में पाई ज़रूर है, लेकिन बहुत ही कम लोगों को इसके बारे में पता भी है। और बहुत सारी क्वालिटी आपके अंदर है जो वाकई में कुछ लोगों ने तो देखी ही नहीं है। लोगों को एक नॉर्मल वे में बहुत सारे लोगों को आपके बारे में इतना ही पता है कि आप बहुत ही मेहनतू हो, अपने आप के लिए, अपने वजूद के लिए, अपने अस्तित्व के लिए बहुत कुछ करना जानते हो, ये बात सभी लोगों को पता है। लेकिन आप जो लोगों के साथ बहुत ज़्यादा मिलते जुलते नहीं हो या बहुत ज़्यादा उनके साथ इंक्लूडिंग नहीं होते हो, जिसकी वजह से आपकी बहुत सारी ऐसी छोटी-छोटी प्रतिभा है या छोटी-छोटी क्वालिटी है वो लोग बिल्कुल भी नहीं जानते हैं। इस वजह से उनका जो विश्वास है वो आपके ऊपर बहुत ज़्यादा है और बहुत अच्छा है, ऐसा यहाँ नज़र नहीं आता है। यहाँ फाइव ऑफ कप की भी एनर्जी है, तो ये एनर्जी आपकी है कि आपने अपने जीवन में कई सारी ऐसी चीज़ें देखी है जिसकी वजह से आप ज़्यादातर लोगों के साथ घुलना मिलना इतना ज़्यादा पसंद करने वाले व्यक्ति अब नहीं रहे हो। पहले आप बहुत ज़्यादा लोगों के साथ घुलने मिलते थे, बहुत ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग नेचर था और बहुत कुछ एक बहुत ही सहज तरीके से लेते थे, लेकिन अब आप पूरी तरीके से बदल गए हो। यहाँ आप ध्यान से देखो तो डबल एट की एनर्जी आई है। इसका मतलब ये होता है कि ये दोनों ही क्वालिटी आपके अंदर अब बहुत ही ज़्यादा संजीदा तरीके से मौजूद है, वो आप सच में आपके अंदर है, ये, ये सभी लोगों को आपके अंदर नज़र आता है। ये एनर्जी भी आपके अंदर हर तरीके से नज़र आती है। और ये जो टेन ऑफ वैंड की एनर्जी है जो आपकी हर एक लोगों को नज़र आती है कि आप अपने ही चीज़ों को लेकर, अपनी परिस्थितियों को लेकर बहुत ज़्यादा कॉन्शियस होने की वजह से उसकी जिम्मेदारी लेना बखूबी से जानते हो, ये बात सभी लोगों को पता है एंड बहुत ही अपनी चीज़ों के लिए अंडरस्टैंड भी कर देते हो।
इस वजह से जिन लोगों के साथ भी अपनी ही चीज़ों को लेकर जुड़ते हो उनके साथ आपका जो बर्ताव होता है वो वाकई में बहुत ही सहज होता है। लेकिन जो अनजान लोग हैं या फिर जो कहीं हद तक आपको बहुत ही कम जानते हैं, उनके सामने आपका एक स्ट्रिक्टनेस या रूडली नेचर बाहर आता है, जो वो नहीं समझ पाते हैं कि सच में आप वाकई में बहुत अच्छे इंसान होंगे, वो उनको बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं है। अभी आप अपने एक सिचुएशनों को लेकर बहुत सारी चीज़ों को समझने का प्रयास कर रहे हो, कोशिश कर बनी हुई है आपकी, और जैसे जैसे आप अपने जीवन में आगे बढ़ते चले जा रहे हो वैसे वैसे आपके अंदर एक ये जो एनर्जी है उसको ठीक करने की कोशिश कर रहे हो और इस एनर्जी को आपके आना है, आपको इस एनर्जी में आना है जिसकी वजह से सभी लोग आपको जाने, सभी लोग आपको पहचाने, आपकी हर क्वालिटी के बारे में सभी को पता हो। ये सब कुछ आप चाहते हो, लेकिन अभी आप इस एनर्जी में हो कि अभी आप बहुत ही अच्छी तरीके से समतुल्य बनाने की कोशिश कर रहे हो, अपनी लाइफ के साथ लड़ रहे हो, अपनी लाइफ को अच्छी करने की कोशिश कर रहे हो, अपनी मेंटली डिस्टर्बेंस जो आपने देखा है उसको थोड़ा स्थिर और शांत करने की कोशिश कर रहे हो और प्रैक्टिकल और इमोशनल चीज़ों में स्थिरता लाने की कोशिश कर रहे हो और एक फिज़िकल कॉन्शसनेस आपका जो बहुत ही बढ़िया नहीं है वो आप बहुत अच्छी तरीके से जानते हो, इसको भी संभालने की आप कोशिश कर रहे हो। तो आप बहुत ही अपने आप को स्थिर और स्टेबल करने की कोशिश आपकी अभी बनी हुई है। जो फिज़िकल वाइज आप शारीरिक तौर पर अपने आप को एक स्ट्रॉन्ग और बहुत ही नेचुरल दिखना है अपने अस्तित्व में, अपनी पर्सनालिटी में, वो आप अभी कोशिश कर रहे हो। इस वजह से यहाँ फोर ऑफ सॉर्ड की एनर्जी आई है। अभी भी आप अपने ही एक कवच में हो, अपने ही जोन में अभी बैठे हुए हो। बाहर निकलने के लिए अभी बहुत सारी चीज़ें अपने आप में मेंटली स्ट्रांग बनाने की कोशिश कर रहे हो। अब यहाँ से देखते हैं दी आउटसाइडर, शेयरिंग, कॉन्शियसनेस, वो तो आपके अंदर है और शेयरिंग करना आप बहुत अच्छे तरीके से सीख रहे हो। है, पहले शेयरिंग करते थे लेकिन अभी बहुत सारी चीज़ें आपने अपने तरीके से थोड़ी साइड कर दी हैं। बॉटम ऑफ द डेक यहाँ आया है फूल, वो आपके अंदर है। अब ये जो फूल की एनर्जी है जो मैं यहाँ ले रही हूँ, अब ये जो आपके आसपास के जो कितने लोग आपको पसंद करते हैं, तो यस, आपके आसपास के ऐसे बहुत सारे जो लोग हैं जो आपको बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं वो आपको पसंद करते हैं, लेकिन जो बिल्कुल अच्छी तरीके से नहीं जानते हैं या उन्होंने आपको बहुत अच्छी तरीके से जानने की कोशिश ही नहीं की है, वो लोग आपको इतना ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं। क्योंकि यहाँ दी आउटसाइडर की फर्स्ट एनर्जी है जो वाकई में आपने बचपन में कहो या किसी भी उम्र में एक ऐसा मोमेंट या ऐसी Situation देखी है जिसमें बहुत कुछ आपने बहुत ही नज़दीकी से झेला है या सहा है, बहुत एक बहुत ही डरावनी कहो या बहुत ही भयानक कहो, बहुत ही डेंजरस कहो, ऐसी परिस्थिति देखी है जिस वजह से आपके अंदर थोड़ा डर भी आ चुका है, जिसकी वजह से आप बहुत ही एक अवेयरनेस में आ गए हो कि नहीं, अभी मुझे किसी के साथ जुड़ने से पहले उसके बारे में पूरी जानकारी निकालनी चाहिए जिससे मैं इस परिस्थिति में ना फिर से फंसूं। वो है आपका माइंडसेट पूरी तरीके से अब क्लियर कट है। आपके जीवन को लेकर आपका जो एक पोर्टफोलियो कहो या एक जो आपने लाइफ को लेकर एक जो सोच है आपकी, वो पूरी तरीके से क्लियर कट आपने रख दी है, जिसकी वजह से आप अपनी लाइफ को बहुत एंजॉय कर रहे हो, बहुत आसानी से जी रहे हो, लेकिन लोगों के साथ आपके अभी भी मेलजोल और बहुत अच्छी तरीके से एक बैलेंस बिल्कुल भी नहीं है, डिस्टेंस ही रखना ज़्यादा पसंद करते हो, ऐसा यहाँ नज़र आता है। अब यहाँ रेड स्टोन आपने चूज़ किया है, इसका मतलब ये होता है कि आपके आसपास के बहुत सारे लोग आपको पसंद करते हैं, लोग आपके साथ जुड़ना चाहते हैं। आप एक मेल हो तो फीमेल आपसे बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट है, आप फीमेल हो तो बहुत सारे मेल आपसे अट्रैक्ट है, लेकिन आप ज़्यादातर लोगों के साथ बातचीत बिल्कुल भी नहीं करते हो और कटे-कटे से रहना ही ज़्यादा पसंद करते हो, जिस वजह से यहाँ रेड स्टोन की एनर्जी यही दिखाती है कि आप अपनी ही चीज़ों को अभी समेटने की कोशिश कर रहे हो, बाकी ज़्यादा चीज़ों में इन्वॉल्व होना अभी आप पसंद बिल्कुल भी नहीं कर रहे हो। यह है reading. Do like, share, subscribe and comment. Love you, bye. Hi everyone, अब जिस किसी ने पाइल चूज़ की है वाइट क्रिस्टल स्टोन, तो चलिए देख लेते हैं कि आपके आसपास के कितने लोग आपको पसंद करते हैं। पर्सनल रीडिंग पचास रुपये से फिफ्टीन रुपीज़ से स्टार्ट होती है, तो बहुत सारे लोग मुझसे पर्सनल रीडिंग ले रहे हैं, तो आप भी आसानी से जुड़ सकते हैं। इसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारी डिटेल्स दी गई है, वहाँ जाकर आप चेकआउट कीजिए। स्टार्टिंग में भी मैंने बहुत अच्छे तरीके से पर्सनल रीडिंग को लेकर समझाया है, वो आप सुन सकते हैं। लाइव सेशन को लेकर भी मैंने आगे बताया है, तो वहाँ जाकर चेकआउट कीजिए। मेरी second channel Fortune N Divine के ऊपर लाइव सेशन होता है, तो उसमें आप ज्वाइंट हो सकते हो आसानी से। चलिए देखते हैं पाइल टू आपके आसपास के कितने लोग आपको पसंद करते हैं।
King of Pentacles, good, Queen of Cup, बहुत मगरूर हो आप, the magician, और ये ऐसे ही नहीं क्वालिटी आती है। The Temperance, Ten of Cup, very nice energy, Five of Cup, okay, तो ये है आपके जीवन में। Page of Pentacles, the High Priestess, Five of Pentacles, Seven of Cup, Knight of Pentacles, बहुत ही खूबसूरत card, Strength, okay. Bottom of the deck हमारे पास है पेज ऑफ सॉर्ड्स, ओके। यहाँ जो साइन आए हैं वो है Cancer, Pisces, Scorpio permanent energy आई है। टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन की एनर्जी भी परमानेंट है। एरिस, लियो, सेजिटेरियस यहाँ सिर्फ सिक्सटी परसेंट है और जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस की एनर्जी ऑलमोस्ट नॉर्मल ही है, थर्टी परसेंट ही है। ओके, अब आपके आसपास के जो लोग हैं वो आपको सारे ही पसंद करते हैं, इतना तो मैं कहे, और सभी लोग पसंद करने के साथ साथ आपके साथ आसानी से जुड़ते भी हैं। आप एक यहाँ एक बात ज़रूर है कि पैसों से आप बहुत ही वेल सेट इंसान हो, वो यहाँ नज़र आता है, और इमोशनल वाइज भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग इंसान हो। तो ये जो दोनों ही एनर्जी परमानेंट आई है, इस वजह से ये दोनों ही एनर्जी में आप बहुत ही स्ट्रॉन्ग होने की वजह से आपकी प्रतिभा लोगों के सामने बखूबी से आप रखना जानते हो, क्योंकि आप अपने इमोशंस को भी स्वीकार करते हुए उन बहुत ही आसानी से घुलना मिलना आपको आता है, बहुत ही सहज और नेचुरल हो, जिसकी वजह से आप लोगों के एक मसीहा की तरह हो, लोगों के एक बहुत ही चुनिंदा इंसानों में से एक हो, वो यहाँ नज़र आता है। बहुत सारे लोग आपको जानते हैं, पहचानते हैं, लोग आपके साथ बातचीत करने आते हैं, आपके साथ जुड़ते हैं, आपकी हर तरीके की चीज़ें उनको बिल्कुल भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। आपकी हर एक स्टाइल, हर एक वर्तणूक, हर एक बातचीत उनको वाकई में बहुत अच्छी लगती है। तो आपके आसपास के बहुत सारे लोग आपको पसंद करते हैं, बहुत सारे मतलब बहुत सारे लोग आपको पसंद करते हैं, और हर तरीके से उनका जो आपको लेकर एक जो होता है वो यही है कि आप सच में बहुत ही जेन्युइन इंसान हो।
वन वर्ड्स में आपकी यही तारीफ़ होती है कि सच में आप बहुत ही बढ़िया पर्सन हो। लेकिन ये जो दो फाइव की एनर्जी आई है, five of pentacle and five of cup, ये आपके अंदरूनी लाइफ है जो आप लोगों को बताना नहीं चाहते हो। बाहरी तौर पर लाइफ आपकी डिफरेंट है और आपकी अपनी अलग से जब आप अपने जीवन को जीते हो वो लाइफ अलग है। लोगों के सामने जो आप रखते हो, दिखा रहे हो, बता रहे हो वो अलग है और पीछे से आपकी लाइफ पूरी तरीके से डिफरेंट है। ये मैं कहना चाहती हूँ। आपने अपने जीवन में बहुत कुछ खोया है। ये जिस किसी की भी पाइल है, अपने लोगों को भी खोया है, अपने अच्छे वक्त को भी खोया है और अपनी बहुत सारी परिस्थितियों को में भी आपको हार मिली है। आपने अपने जीवन में बहुत सारे पलों को बहुत ही नज़दीकी से, बहुत ही कम उम्र में देखा होने की वजह से अब आप लोगों के साथ तो बहुत आसानी से नेचुरल वे में रहते ज़रूर हो, लेकिन जब आप अकेले पड़ जाते हो, अकेले हो जाते हो, तो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाते हो, बहुत ज़्यादा सोचने की तंजा में आप चले जाते हो, खो जाते हो अपनी लाइफ को लेकर। मेरे पास भी अभी बहुत कुछ होता, लेकिन मेरे वक्त के चलते मेरे पास अभी जो एक ख़ास और स्पेशल चीज़ जो मैं चाहता था वो मेरे पास होनी चाहिए, वो अभी मेरे पास नहीं है। ये एनर्जी कहीं ना कहीं आपको बहुत ज़्यादा खलती है, बहुत ज़्यादा। लोगों के सामने तो आप बहुत ही स्ट्रांग हो, बहुत ही अच्छी अभिव्यक्ति करने वाले इंसान हो, बहुत अच्छी तरीके से उनके साथ व्यवहार रखने वाले, रिश्ते रखने वाले अच्छे पर्सन हो, लोगों की हर एक उम्मीदों के ऊपर खरे उतरने वाले एक वफादार लॉयल इंसान हो, लोगों के साथ आसानी से आपका जुड़ाव होता है, उनके साथ आपका तालमेल बहुत ही अंडरस्टैंडिंग का और बहुत ही नेचुरल वे में होता है, जो लोग अंडरस्टैंड भी करते हैं। आप लोगों को जब भी पैसों की ज़रूरत हो या किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो या एडवाइस की ज़रूरत हो, वो वाकई में आपका ही एडवाइस लेना पसंद करते हैं, आपको ही पसंद करते हैं, आपके पास ही आते हैं। आपके परिवार के बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके साथ आपके खट्टे मीठे रिश्ते हैं, बहुत ज़्यादा अच्छे रिश्ते हैं, ऐसा यहाँ नहीं है। जो मैंने कहा आपके पास अभी जो स्पेशल चीज़ जो आपको चाहिए कहीं ना कहीं वो आपने खो दी है, ऐसा आपका महसूस होता है, जिसकी वजह से आपके अपने लोग जो आपको बहुत प्यार करते हैं अभी अभी आपके साथ बहुत अच्छे तरीके से रहते हैं, आपकी हर ख्वाहिशों को पूरा करते हैं, आपके साथ एंजॉय कर रहे हैं, फिर भी उसमें भी आपको जो एक मज़ा आना चाहिए, बहुत खुशी होनी चाहिए, वो कहीं ना कहीं वन परसेंट इसकी कमी आपको खलती ज़रूर है। हाँ, आप अपने लोगों के साथ खुश ज़रूर हो, उनके साथ खुश रहना प्रिफर भी करते हो, पसंद भी करते हो, लेकिन कहीं ना कहीं एकलता आपको खलती ज़रूर है। काश ये सच में नहीं हो या नहीं हुआ होता, ऐसा भी आप सोचते हो। कोई पर्सन आपके जीवन में जिनको आप बहुत ज़्यादा पसंद करते थे, बहुत ज़्यादा जानते थे, पहचानते थे, उनके साथ आपने काफ़ी अच्छा वक्त बिताया है, वो शायद अभी नहीं है, या जो वक्त आप चाहते थे वो वक्त अभी आपके पास नहीं है, या जो परिस्थिति जो आपने सोची थी वैसी अभी आपके पास नहीं है। कुछ तो एक जो आप चाहते थे वो अभी आपके पास नहीं है। आपके अंदर यहाँ डर की परिस्थितियाँ भी हो सकती हैं। पहले जब मेरे पास कुछ नहीं था तब बहुत कुछ अजीब परिस्थितियाँ थी, जिसको मैं अभी सोचता हूँ तो मेरे अंदर कहीं ना कहीं वो कमी खलती है मुझे। वो चीज़ें, वो परिस्थितियाँ, वो वक्त, वो पर्सन मुझे तभी चाहिए था, लेकिन वो तभी मुझे नहीं मिला। और अभी जो है उसमें वो जो चाहिए वो नहीं है। तो कुछ है आपके जीवन में जो अभी आपके पास नहीं है, तो इसकी कमी आपको बहुत खलती है, बहुत मतलब बहुत खलती है। इसको आप एक डिस्क्राइब नहीं कर सकते हो, बयां नहीं कर सकते हो लोगों के सामने। लोग तो आपको यही मानते हैं कि आपकी तो बहुत अच्छी लाइफ है, बहुत खुश हो, आपके पास सब कुछ है, आप अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, लेकिन आप स्टक की एनर्जी में रहते हो। आपको पता है आपके पास सब कुछ होने के बावजूद भी आप इस एनर्जी में रहते हो। यहाँ से देखते हैं क्या है। कंडीशनिंग, कंप्लीशन, फाइटिंग, बहुत बढ़िया एनर्जी, गुड। अपनी शर्तों पर जीने वाले इंसान अब बन चुके हो, सब कुछ आपके पास है। अभी तो आपको बहुत अच्छी तरीके से जवाब देना भी आता है। बहुत ही फ्रूटफुल आपकी लाइफ है। फूल की एनर्जी परमानेंट आई है यहाँ बॉटम ऑफ the deck. तो यस, सब कुछ होने के बावजूद भी कुछ है, इस वजह से लास्ट कार्ड आया है चेंज। बदल सकता था या बदल सकता है, लेकिन वो अभी नहीं बदल सकता है, ये आप बहुत अच्छी तरीके से जानते हो। अब मैं बदलने की कोशिश करूँगा, लेकिन मेरे अपने लोग ही वो उसको स्वीकार नहीं करेंगे। तो है ये कुछ तो है कमी जो अभी आपको खलती है, सब कुछ होने के बावजूद भी। तो आपके आसपास के सभी लोग आपको पसंद करते हैं, आपकी रिस्पेक्ट करते हैं, मान सम्मान देते हैं, आपकी रेपुटेशन है, बहुत ही ज़्यादा नाम है, पहचान है। फिर भी यहाँ सभी लोग पसंद करने के बावजूद भी आपको एक कमी खलती है, वन परसेंट, वो अपने तक ही आप सीमित रखना चाहते हो और अपने तक ही अपने जीवन में बहुत ही बेस्ट सोच रखते हुए अपने जीवन को आगे बढ़ा रहे हो। और अभी आप इस एनर्जी में हो, ज़्यादा किसी के साथ बहुत ही गहराई से नहीं आगे बढ़ना है, अपने आप के लिए ही अभी लाइफ जीनी है, ये सोच है अभी। वाइट क्रिस्टल स्टोन आपने चूज़ किया है, इसका मतलब ये होता है कि अभी आपके सामने हर एक प्रकार को लेकर, हर एक चीज़ को लेकर एक पारदर्शिता आ चुकी है, चाहे वो पर्सन हो, सिचुएशन हो, लोग हो, कोई भी हो, इसको लेकर ट्रांसपेरेंसी पूरी तरीके से आपके दिलो दिमाग में है कि अभी आपको क्या चाहिए और क्या नहीं चाहिए, और मुझे मेरे लिए ही मेरी लाइफ को जीना है। ये है ये है reading. Do like, share, subscribe and comment. Love you, bye.